दोस्तों, बैंगन के पौधे में देखिए कितने अच्छे जो है फल लगे हुए हैं। कम से कम इसमें 15 से 20 फल तो लगे हुए हैं अभी, और कुछ फूल भी आए हैं जो आगे जाकर फल में कन्वर्ट होंगे। बैंगन में एक दिक्कत सभी को होती है बैंगन के पौधे में कि उनके जो फूल होते हैं वो झड़ जाते हैं और जो फल लगते हैं वो उतने अच्छे लग नहीं पाते हैं जितने उसमें फूल आए होते हैं। क्यों कई लोग क्वेरीज करते हैं, कई लोग मेरे से प्रश्न पूछते हैं कि जो बैंगन के पौधे में जो हमारे फूल लगते हैं वो सब झड़ जाते हैं। तो आज मैं आपको उसका कारण और उससे संबंधित जो मैं आपको खाद बताऊंगा जिसकी वजह से मेरे बैंगन में इतने अच्छे फूल और फल बने हुए हैं। तो आप वीडियो में बने रहिए, मैं आगे उसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा कि बैंगन के पौधे में फूल क्यों झड़ जाते हैं और उसमें फल अच्छे क्यों नहीं लग पाते। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो लोग मेरे चैनल में नए जुड़े हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन के आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि जो आने वाली वीडियो होगी उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत आ सके। दोस्तों, बैंगन के जो पौधा होता है इसमें मेन कारण जो रहता है, जो इसमें फूल लगते हैं वो गिर जाते हैं, उसका जो मेन कारण रहता है इसमें पानी की मात्रा कम या ज़्यादा होना। इसका मतलब है कि अगर आपके पौधे की जो मिट्टी है उसमें पानी की मात्रा अगर कम होगी तब भी इसमें जो है फूल झड़ जाएंगे, पौधा स्ट्रेस में आ जाएगा, और अगर इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होगी तब भी इसमें फूल झड़ जाएंगे। तो आज मैं आपको बताता हूँ कि इसमें पानी किस तरीके से डालना है जिससे कि आपके जो जितने फूल लगे हैं वो सब फ्रूट्स में कन्वर्ट हों। ये देखिए मेरे पौधे की जो मिट्टी है, देखिए ये मैंने ड्रम में लगा रखा है। ये पौधा मेरा करीब 1 2 3 पौधे हैं और इनको कम से कम हो गया है एक साल। एक साल में इसमें मैंने 2 बार प्रूनिंग कर दिया और इसमें कई 3 से 4 किलो मैंने बैगन पहले हार्वेस्ट कर लिए हैं। ये देखिए मेरा जो पौधा है, पौधे हैं जो ड्रम में लगे हुए हैं, इसमें देखिए मिट्टी जो है इसमें मॉइस्चर है। देखिए आप अगर आपका गमले में लगा है तो मैं आपको गमले में बताता हूँ किस तरीके से। गमले में भी मैंने कुछ बैंगन के पौधे लगाए हैं, आपको दिखाता हूँ मैं। दोस्तों ये देखिए जो मेरा ये गमला है, गमले में लगे हुए हैं बैंगन के पौधे। एक पौधा ये लगा हुआ है और एक और लगा है, मैं भी आपको आगे आपको दिखाऊंगा। ये देखिए इसमें भी फ्रूटिंग अच्छी हो रही है। ये जो पौधा है ये भी मैंने जो ड्रम में लगा रखे पौधे उसी के साथ लगाया था, इसको भी 1 साल से ऊपर हो गया है और देखिए इसमें भी यही फ्रूटिंग अच्छी हो रही है। तो आज मैं बताऊंगा इसमें देखिए मिट्टी में जो मॉइस्चर है, मैं आपको मॉइस्चर के बारे में बता रहा था। ये देखिए मॉइस्चर इसमें मिट्टी में, ये देखिए मॉइस्चर अभी भी है। आप अगर गमले में लगा रखा है तो उसमें जो पौधे की जो मिट्टी है उसमें मॉइस्चर आप अगर पानी दे रहे हैं तो उसकी, जैसे ये देखिए, एक उंगल अगर आप डालेंगे, एक उंगली जड़ में अगर पौधे की जो मिट्टी है उसमें अगर एक उंगल डालेंगे तो आपको पता लग जाएगा। देखिए ये अगर इसमें मॉइस्चर है नहीं है, नहीं तो थोड़ी सी मिट्टी निकाल के आप हाथ में देख सकते हैं कि इसमें कितना मॉइस्चर है। अगर इसमें पानी की मात्रा कम है तो आपको पानी इसमें डालना पड़ेगा, और अगर पानी अगर बहुत है, इसमें है मॉइस्चर है इस तरीके से, तो आपको इसमें पानी नहीं डालना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो इसमें देखिए जो पानी की मात्रा मैंने आपको बता दी है, उसका मेन कारण जो फूल गिरने का होता है पानी की मात्रा कम या ज़्यादा होना। तो आप पौधे को चेक करिए कि उसमें पानी कितना है, पानी की मात्रा कितनी है उसकी मिट्टी में। मैं इसमें जो है गोबर की खाद यूज करता हूँ पौधे में। गोबर की खाद ऑर्गेनिक तरीके से जो मैंने ये पौधा उगा रखा है, गोबर की खाद ही यूज करता हूँ हर जो मेरे सब्जी वाले पौधे हैं या फ्रूट्स वाले पौधे हैं। तो आप भी अगर ऑर्गेनिक तरीके से उगाना चाहते हैं तो गोबर की खाद बेस्ट है इसके लिए। अगर आपके पास गोबर की खाद नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट या आप किचन वेस्टेज से जो कंपोस्ट बनाते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप सबसे पहले इसकी जो मिट्टी है इसमें जो खाद देने का तरीका है वो है, जब इसमें फूल आने स्टार्ट हो जाते हैं पौधे में, तो अगर इसमें खाद की मात्रा कम होगी तब भी इसमें जो है फूल झड़ जाते हैं। तो आप जो पौधे की जो अगर जैसे मिट्टी है देखिए, इसमें जो आप अगर पौधा लगा रहे हैं तो कम से कम जो गमला है, गमला तो कम से कम 14 इंच का होना चाहिए, 12 से 14 इंच का गमला ज़रूर होना चाहिए बैंगन के पौधों में अच्छी फ्रूटिंग के लिए। और अगर आप ग्रो बैग में लगा रहे हैं तो और सही है। ये देखिए जैसे मिट्टी है, जब भी आप इसकी फूल आने स्टार्ट हो जाएं तो हल्की 1 1.5 2 इंच की इसमें गुड़ाई कर दीजिए। उसके बाद जो ऊपर की जो मिट्टी है उसको आप निकाल देंगे। जैसे 1.5-2 इंच की गुड़ाई में पौधे में जो मिट्टी है बहुत अच्छी बनी है, और इसकी मैंने कुछ दिन पहले ही गुड़ाई कर रखी थी और इसमें खाद भी दी थी, जिसकी वजह से इसमें इतने अच्छे जो है फ्रूट आए हुए हैं। तो आप इसकी 1-2 इंच की जो मिट्टी है उसको निकाल दीजिए गुड़ाई करके। हर 8-10 दिन में जो इसमें अगर खाद देनी है आपको, अगर जब फूल आने स्टार्ट हो जाते हैं तो 10 दिन में इसमें गोबर की खाद कितनी मात्रा में देनी है मैं आपको बताता हूँ। अगर गमले में लगाया है तो इस तरीके से आप इसकी ऊपर की मिट्टी निकाल देंगे। ये गोबर की खाद जो मैंने ले रखी है फुली डिकम्पोज्ड है, कम से कम 1-1.5 साल पुरानी खाद है। आप अगर गोबर की खाद आपके को नहीं मिल रही है तो आप जो है वर्मी कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, या आपके नज़दीक में कोई अगर दुकान है तो आप वहाँ से भी ले सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट या किचन वेस्ट से कंपोस्ट जो होती है वो भी तैयार खाद इसमें डाल सकते हैं। मैं इसमें गोबर की खाद डालता हूँ। अगर आप गोबर की खाद यूज कर रहे हैं तो कम से कम ये देखिए एक गमले में कम से कम एक हथेली के बराबर जैसे गोबर की खाद है, इसको इस तरीके से आप लेंगे और अपनी जो गमले की मिट्टी है उसमें ऐसे डाल देंगे, जो मिट्टी निकाली थी ऊपर की गुड़ाई करने के बाद।
उसके बाद वो मिट्टी भी इसमें हल्की यूज कर लेंगे, क्योंकि जो गोबर की खाद है इसमें थोड़ा मॉइस्चर रहता है और इसमें थोड़ा अगर आपका मॉइस्चर नहीं है इसमें पानी मिट्टी में, तो आप इसमें थोड़ा ये खाद डाल के इसमें पानी डाल देंगे। और मेन जो इसमें जो अगर वर्मी कंपोस्ट आपको मिलती है वो तो सही है, अगर आप केमिकल खाद का यूज़ कर रहे हैं तो आप डीएपी डाल सकते हैं। डीएपी आप इसमें 8-10 दाने डीएपी डालेंगे हर 15 दिन में और गोबर की खाद भी डालेंगे, तब भी आपकी फ्रूटिंग अच्छी होगी। मैं घर में अपने खाने के लिए उगा रहा हूँ और खाने के लिए उगा रहा हूँ तो इसमें ऑर्गेनिक खाद का ही यूज़ करता हूँ। तो आप भी, मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप ऑर्गेनिक खाद का ही यूज़ करें, क्योंकि मार्केट में तो केमिकल खाद से जो फल फ्रूट होते हैं वो मिल ही जाते हैं। इसलिए घर में अगर आप लगा रहे हैं तो आप केमिकल खाद को छोड़ के ऑर्गेनिक खाद का यूज़ करें। इस तरीके से आप इसमें गोबर की खाद डाल देंगे। और ये देखिए जो ये फल लगे हुए हैं, ये देखिए कितनी मात्रा में लगे हैं। एक पेड़ में 1 2 3 4, कम से कम 12-13 ये जो गमला लगा रखा, गमले में ही अगर आपके बैंगन इतने अच्छे हो रहे हैं देखिए, और बैंगन का कलर वगैरह और साइज भी अच्छा हो रहा है। तो इसमें जब आप गोबर की खाद यूज करेंगे हर 10 से 12 दिन में, तो आपके पौधे में जो अच्छी ग्रोथ होगी और इसमें फ्रूटिंग भी अच्छी होगी, क्योंकि गोबर की खाद में हर प्रकार के न्यूट्रिशन होते हैं जो पौधे को चाहिए होते हैं। Potassium, calcium, nitrogen, zinc, boron, जितने प्रकार के माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं पौधे को, वो सब गोबर की खाद में मिल जाते हैं। और मेन जो पौधे में जो अच्छी ग्रोथ का है, मेन जो खाद है, मैं वो आपको आगे बताता हूँ वीडियो में। उससे पहले देखिए जो ये पौधा एक मैंने एक और लगा रखा है, एक बैंगन का पौधा, ये भी साथ में ही लगाया था इसके। इसमें भी देखिए कितनी अच्छी फ्रूटिंग हो रही है। इसमें भी कम से कम 4 या 5 जो है फ्रूट्स आ गए हैं और कुछ छोटे फ्रूट भी लगे हैं। देखिए ये देखिए छोटे फ्रूट भी लगे हुए हैं, यहाँ भी लगा हुआ है देखिए। इस तरीके से आप भी अगर बैंगन के पौधे की देखभाल जो मैंने बताई है उस तरीके से करेंगे तो आपके पौधे में भी, जैसे मेरे पौधे में फ्रूट्स हो रखे हैं, उसी प्रकार से आपके पौधे में भी होंगे। तो आगे मैं आपको बताता हूँ। देखिए इसमें सबसे अच्छी जो ग्रोथ का जो मेन जो खाद है ये है, देखिए यह है लकड़ी की राख। जो आप लकड़ी वगैरह जलाते हैं या गोबर के कंडे वगैरह जलाते हैं तो उनको जो उसकी राख होती है उसका यूज करेंगे आप इस पौधे में, तो आपके पौधे में एक तो ये जो कीटनाशक भी होता है, क्योंकि राख आपने सुना ही होगा, पुराने जो लोग होते थे वो राख ही छिड़क के पौधे में अच्छी ग्रोथ पाते थे और उसमें जो कीड़े वीड़े लगते थे उसके लिए भी इसको यूज करते थे। तो राख का यूज हम इस तरीके से करेंगे। ये देखिए जैसे पौधे की मिट्टी है, मैंने इसमें गोबर खाद और तो गोबर खाद मिक्स करके मिट्टी मिला दी है। उसके बाद आप इसको राख को हल्का हल्का ऐसे डाल देंगे ऊपर से। इसमें क्या होता है, राख में क्या होते हैं, कई प्रकार के जो न्यूट्रिशंस होते हैं जो पौधे को चाहिए होते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, वो सब भरपूर मात्रा में इसमें मिल जाते हैं। एक मुट्ठी आप राख इसमें डाल दीजिए पौधे की जो मिट्टी है उसमें, और उसमें पानी डाल दीजिए, जितनी आपको पौधे को ज़रूरत है उतना पानी आप इसमें डाल देंगे तो आपके पौधे की जो ग्रोथ है अच्छी होगी। क्योंकि राख जो है कैल्शियम का स्रोत भी होती है, कैल्शियम से जो इसके पौधे की स्टेम है वो सही रहेगी, और जिस स्टेम सही रहेगी तो पौधे में फ्रूटिंग अच्छी होगी। राख का जो प्रयोग है हम पौधे की जो इसमें कीड़े वगैरह लगते हैं उसके लिए भी यूज कर सकते हैं। क्योंकि जो बैंगन में जो कीड़ा लगता है, बैंगन के फल को छेद के उसमें के अंदर चले जाता है और फल ख़राब कर देता है, और इसके तने को भी छेद के उसको भी ख़राब कर देता है। तो आप इसमें एक तो जो राख का प्रयोग है इस प्रकार से करेंगे। देखिए, ये राख को लेकर आप हल्का हल्का ऐसे पौधे के ऊपर छिड़क देंगे। इससे क्या होगा, जो कीड़े वगैरह लगते हैं पौधे में वो नहीं लग पाएंगे, जिससे कि आपका पौधा जो है ख़राब नहीं होगा और इसमें जो बैंगन के फल हैं वो भी ख़राब नहीं होंगे। इस तरीके से आप बैंगन के पौधे की इसको सुरक्षा कवच भी कह सकते हैं। तो आप इस प्रकार का सुरक्षा कवच अगर पौधे को देंगे तो आपका पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा, जैसे मेरे पौधे ने अच्छी ग्रोथ कर रखी देखिए, और इसमें फल भी अच्छे लगेंगे। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको शेयर भी ज़रूर करें, क्योंकि कई लोग जो है क्वेश्चन पूछते हैं कि बैंगन के पौधे में फ्रूटिंग कैसे लें। धन्यवाद।